गुड बॉर्निंग फ्रेंड वेलकम टू आल इन माई चेनल डॉक्टर अंशुमान सुमन आशा करते हैं आप लोग सभी स्वर्ष्थ होंगे और अपने लक्ष के परतियक आग्र होंगे पुना मित्रों में आप लोग से आग्रह करूंगा कि इस महामारी के समय अपने स्वास पिछली वीडियो में हमने सीखा था कि किस परकार का मद्येश याई हल्चल ने मुगल समराज के जन्म को एक मौका दिया आज हम वहां से पुना आगे पढ़ेंगे कि बावर की सीखने की जो परविदी था जिससे कि बावर ने भारत में एक विशाल मुगल समराज के अस्थापना कर सका हम लोग आज देखेंगे कि किस परकार से किन परिष्थितियों में बावर ने भारत में मुगल समराज के अस्थापना किया, बावर ने कौन-कौन से जुद्ध लड़े, उनके परिनाम क्या हुई, बावर की ब्यक्तिगत मिसेश्था एव उसकी जीवन से लिक क्या थी, ये स सबसे पहले जानेंगे कि बावर का जन्म कहां हुआ था, तो बावर का जन्म फर्गना में हुआ था, आपको सुविधा पहुचाने के लिए, आपके सुविधा के लिए मैं चोटा सा मैप बनाया हूँ, और मैं जरूर उन लोगों से आसा कर रहा हूं, कि जो इस वीडियो क को देख रहे हैं वह हमारे पहले वाले वीडियो को जरूर देखें आपको वहां पर भोगोलिक जो आपको नक्सा मिलेगा इससे विश्त्रित है और समझने में असानी होगा तो चलिए फिर भी एक छोटा सा नक्सा बनाया हूं आप देखिए हमारा प्यारा भारत है भारत के जस्ट इमेडियेट प्रोशी पाकिस्तान और उसके बाद यह आफगानिस्तान इरान तुर्केमिनिस्तान और उज्वेकिस्तान ठीक है बावर का जन इस एरिया में हुआ था उज्वेकिस्तान का एक पूर्वी इलाका ठीक है जिसका नाम था फर्गना तो मित्रों हम लोग सीखे कि बावर का जन्म 14 फरवरी 1483 में फरगना में हुआ था फरगना कहा है उजवेकिस्तान का पूर्वी एरिया है आप फिगर में यहां पर देख सकते हैं ठीक है अब देखिए कि बावर का मूल नाम क्या था तो बावर का जो मूल नाम था वो था जहिरुद्दीन मुहम् कहा है उजवेकिस्तान में तो दो बात हम लोग सीख गए हैं इसी परकास से चलेंगे चलिए आप देखेंगे इसके पिता जी तो इसके पिता का नाम था उमर्शेख मिर्जा मिर्जा टैटिल हुआ करता था इसके बंसज लोग मिर्जा की उपाधि लिया करते थे हम आज य दिखे हैं कि 1483 वी बेलंटाइन डे और 14 फरवरी के डे फरगना में बावर का जन्म हुआ था इसका मोल नाम जहिरुद्दीर मुहम्मद बावर था इसके पिता जी का नाम उमर्शेख मिर्जा था जबकि माता जी का नाम कुतलुक निगार खानम था और जदी बावर में अ पर तिकों था एक तैमूर लंग और दुस्षा था चैंगेज खा की तो तइमूर लंग में अगर देखा जाए अपने पिता के तरफ से आनिकी इनके पिता उमर्शेख मिर्जा के तरफ से यह बावर जो थे तैमूर लंग का पचमा बन सब्स है जबकि अपनी अपनी माता क के तरब से अगर देखा जाए तो बावर चंगेज खां का चोद मावन सभी था इस परकार से बावर में एक अशीम सक्ति था और जिसमें की चंगेज खां और तेमूर लंग दोनों का खून दोड़ रहा था जदि बावर का अगर विश्रेशन करें तो बावर बहुत हटा- था एवम किनके बशफ रही थे अगर बंश परंपरा हिसाब से देखा जाये तियो तुरकी स tanikya शओ आई कविला से संबन्दित हा यह फिए आपको पूछा जाता अगर यह बात पूछे कि उमर सेख मिर्जा की मिर्टू कैसे होता है तो एक कबूतर का छत्री होता है वो उनके सीर पर गिरता है और उमर सेख मिर्जा की मिर्टू 1494 इसी में हो जाता है 1483 से 1494 के तरफ अगर बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि 11 साल का डिफरेंस है और थाथ 11 साल के उमर में ही बावर के उपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आ गया क्योंकि अब उनके पिता का छत्र चाया उसके सीर पर नहीं रहा तब हैं चौता हैं सब्सक्राइए फार सफ़ीय को पẹंगत gesब्हा देखेंगे कि अब rho 3404 में बताया था किस्मर्खन्द की पर्तिष्ठाइव इस्था वर टेखेंगे अब पिछली वीडेयो में जदी आपने देखा होगा मैं बताया था था किसम्र की परतिष्ठा काफी बढ़ चुका था क्योंकि हम लोग बात किये थे कि तेमूर लंका जो पोता था उन्होंने शाहित देवं कला का बहुत ज्यादा परोचाहन समरकंद में दिया था और इसी के कारण समरकंद की परतिष्ठा इसलामिक जगत में काफी उन्नत हो चुका था अर्थाब सभी इस्लामिक सम्राज चाहता था समरकंद उसके अधीन हो और बावर इसका अफवाद नहीं था बावर भी चाहता था पिछली वीडियो में मैं इनका भी चर्चा किया था कि तेमूरिया जो सल्तनत थे बावर का सम्मन तेमूर बंस से था तेमूरिया जो सल्तनत था उसमें बटवारे का कुछ हमेशा समस्या रहता था बांट बांट करके शासन पर शासन चलने का तरीका वे लोग धूंड दे थे इसके इसी के बीच में आपस में संघर्ष होता था और इसी का एक उधारन है कि बावर 1497 इसी में समरकंद को जीता जबकि समरकंद पर उनके ही चाचा का अधिकार था 1497 इसी में बावर समरकंद को जीता जरूर लेकिन यह और स्थाई रहा ठीक है पुना बावर ने पावर जो है 1501 इसी में पुना समरकंद को जीता लेकिन इस वाल जो इनके सगे संबंदी थे जो इनके बिरुद में लड़ रहे थे एक उजवेक सरदार सेवानी खां का सयोग लिया बावर के बिरुद जो के पिछली पीडियो में हमने इस पर बहुत विसेश चर्चा किया है आप उसको रेफर करे दिया और जिस जुद में खदेडा वह बहुत इंपॉर्टेंट है मित्रो जदी आप आध कर सके तो आध करिए इसका नाम ता सरेपूल का जुद शरेपूल का युद या सर एक कुल एक ही चीज है अलग-अलग कहीं मिलेगा तो हमने लिखा है सरेपूल या सर एकुल एक ज जुद में स्यवानी खाँ ने बावर को खदेड़ दिया था और जिस परशिद्ध निटी जुद्ध निती की wal ہं पानिक पत्रत में करेंगे अर्थात में बात कर रहा हो तुलुगमा निती का वो तुलुगमा निती पहली बाठ चीवानी खां के द्वारा सरेपूल में इस सिखा था तुलुगमा निती के बल पर ही बावर को सेवानी खाने खदेडा था तो देखिए ज़िए आप में शिखने की छमता है तो निष्टित रूप से आप जो है सफलता को चूम सकते हैं बड़ी सी बड़ी सफलता को आप काम्याब कर सकते हैं तो बावर देखिए जिस नीति के कारण वो हारा था उसी नीति के कारण वो आगे चलके पानिपत के युद्ध और खानवा के युद्ध को भी जीता तो आप देखें यहीं तुल्गमा नीति है जो सहवानी खास वो सिखा था ठीक है अब नेक्स आईए अब यह जो जिस समय बावर को खदेडा गया त विचली वीडियों में मैंने बताया था कि हालांकि वह बावर कावूल चला गया लेकिन उसका दिल और दिमाग हमेशा समरकंद पर लगा रहता था इंतजार करते रहता था कि कि किस स्थिति में पुनह में अपना समरकंद अपना छेत्र को जीत पाऊंगा अपने अधीन कर बावर ने बावर ने यह बहुत इनपाधि यह बावर ने उपाधि का नाम पाधि का सीलिए इंके पुर्वज लोग नाम उमर स्यख मिर्जा आब का उपाधि कोुई सधारण उपाधि नहीं था पाधि है पैमूर हासा का इसका अर्थ होता है कि खलिफा का वराभरी क्योंकि पादसा की उपाधी जेनरली खलिफा ही लेते थे लेकिन ये पहला सुल्तान था या सासक था बावर जिन्होंने पादसा की उपाधी लिया तो यहां पे आपको देखना पड़ेगा समझना पड़ेगा कि बावर जो है पुरानी प्रमपरा पुर्वजों की प्रमपर से इतर एक नया प्रम्प्रा को जन्म दे रहा था तो आप समझें इनके पुर्वज मिर्जाक्युपादी ले रहा था और इन्होंने पादसा क्युपादी लिया कब 1537 बहुत इंपॉर्टेंट से ठीक है उसके बाद आप लोग जैसा जानते हैं पिछली वीडियो में हमने ब स्थिति का लाव उठाने के लिए बावर पुना पर्षिम की और रूख करता है और वह समरकंद को जीतने के लिए आता है और इस बार बावर उसी सप्वी समराज का सहयता लेता है और इरानी जो सप्वी समराज का सासक है सा इसमाइल बावर को सहयता करता है शोहाविक रू अवस्थाई नहीं कर पाता है ऐसा इसलिए कि सेवानी खां के बाद उज्वेक सक्ति कम नहीं हुआ कि अवेदुल्ला खां के नित्रित में उज्वेक सक्ति का और भी उत्थान हुआ और इस वार अवेदुल्ला खां बावर को पर्मानेंटली निरनायक रूप से समर्कंद से खदेड दिया और जब बावर पुना पूरव की ओर आया तो उसको यह मसूस हो चुका था कि अब जो है उसके लिए पस्चिम का रास्ता बंद हो चुका है साथ ही साथ मद्देशियाई प्रिष्थितियां भी बदला उसमें हम देखेंगे कि बावर को जो समर्थन करता था साथ देता था वह सफवी समराज था और उसका सासक था सा इसमाइल अब संजोग से उस्मानी समराज से सफवी समराज का सामना हुआ और उस्मानी समराज ज फो यही सक्ति था जिसने बावर को या मॉक दिया या बावर को मजबूर किया कि भारत के तरफ देखेए और भारत को जितने के लिए शिर्प यहीं नहीं इनके अन्य कारण भीते तो सबसे पहले हम उन कारणों को समझने का कोशिस करेंगे जिन कारण से बावर भारत के तरफ आया ठीक है मित्रो तो चलिए हम लोग अब कारण को देखते हैं कि बावर का आक्रमन का कारण क्या था सभाविक रूप से मित्रो क्योंकि इसको मद देशिया में और सफलता मिला तो आप समझ रहें कितना इंट्रेस्टिंग हो रहा है आपके लिए बहुत यसानी से सारे चीजों को आप कनेक्ट कर पा रहे होंगे दूसरी भात में धन का भंडार था ये बावर को पता था बावर को क्यों पता था क्योंकि बावर के पूरवज तैमूर लंग ने भारत क को लूटा था और बड़े पेमाने पर धन और कारिगर अपने पास लेके गए थे उससे वह इस बात को समयता था कि भारत में धन की कमी नहीं अपार धन संसादान है जिससे की पूरा उसका जो है बेगों के साथ सगे संबन्दियों के साथ अच्छा जिंदगी गुजार सकत का था उसके बाद क्या कारण था इनके बावजूद भी किसी को सकती नहीं होता कि भारत बाकरमन करें जदी भारत में कोई सक्तिसालि समराख या सुल्तान रहता लेकिन संजोक से यहां पर इब्रहीम लोदी का शाशन चल रहा था लोदी वन्स का यह अंतिम सासक अयोग सास भारत विकंद्र करन के दोर से सत्या का मतलब एकुंसी खास वेक्टी के हाथ में सत्ता का कैंद्रिकार नहीं था अलग-अलग सत्ता थे और इन सवों सत्ताओं के बीच में कोई कोडिनेशन नहीं था इसलिए भी उसको एक मौका था कि वह आके भारत की छेत्रों को जीच सके तो सत्ता के पिकेंद्रिय करण को अगर जदी देखें मित्रो तो उसमें हम देखेंगे जैसे कि मालवा एक जोगरफिकल घुखंड है उ उसे ऑसी परकाशे जुदुती गुजरात को देखें तो गुजरांब में महादूर सा था उसी परकाशे घर बंगाल के अरीशन संगाल में नुसरत सा था इसकी चर्चाओंगे हम लोग करेंगे मेवाड जो राज पूताना का एरिया है तो राजपूताना मेवाड़ जो बहुत ही प्रसिद्ध सा सक जिसका नाम था राना संगा या इसको हम संग्राम सिंग भी कहते हैं तो राना संगा उहां पर था बीजे नेगर दक्षिन का अरिया को अगर हम लोग देखें तो यहां पर कृष्ण देव था और बह्मनी समराज का जो उस समय करजकारी प्रवुख था वो महमूद गवाथा तो इस परकार से मित्रों आप समझ गए कि वह कौन सी प्रिष्थितियां था जो भारत पर आक्रमन के लिए बावर को लल चा रहा था तो ये सारी प्रिष्थितियां उसके हक में जा रहा था और इसके बावजुद बावर को भारत के तरफ से निमंत्रन भी मिला कि आप भारत प्राक्रमन करें हम आपको समर्थन करेंगे ऐसा इसलिए हो पाया क्योंकि आप लोग को मालूम होगा कि लोदी काल एक ऐसा काल था जिसमें कि अमीरों की परतिष्ठा उतकर्ष पर था अमीरों का दवदवा परशा से रहता था और ऐसे में पंजाब का एक सुवेदार जिसका नाम था दौलत खान लोदी आद रहेगा मित्रों पंजाब का सुवेदार जिसका नाम था दौलत खान लोदी सुल्तान से बहिमनस्ता रखता था और वह चाता था कि पंजाब पर स्वतंदर रूप से शासन कर सके अर्थात इब्राहिम लोदी से उसका संबन्द अच्छा नहीं था और इसलिए वो चाता था कि कोई बाहिया कर्मन आए और इब्राहिम लोदी को प्रास्त करें और मैं पंजाव का स्वतंदर सासक बन सकूं ऐसा शायद दौलत खान लोदी मानता था ठीक इसी परकार से ठीक खान चाता था कि कोई ऐसी सक्ति आए इब्राहिम लोदी को गद्दी से हटाए और यह दिल्ली के गद्दी पर बैठे लालच इन लोकों के पास भी था इनका भी एक एम था कि कि किस कारण से वह आमंत्रन कर रहे थे बहाई यह आक्रमन कारी बावर जैसे योद्धा को ठीक तिसरा इसकी भी चर्चा मिलता है कि सायद राना संगा ने भी बावर को आमंत्रित किया था भारत पर आक्रमन करने के लिए और बावर और अगर हम यहां बात करें राना संगा की तो सायर उनके मन में यहां चला होगा कि जदी यहां पर लोदिय का सासन समाप्त होता है तो कहीं कहीं राना संगा जो की सबसे सक्तिसाली सासक था दिल्ली सल्तनत के बाद उनको यह चांस मिलता कि वो दिल्ली से सासन कर पाए तो कहीं कहें इन तीनों के पास दौलत खालोदी आलम खां और राना संगा तीनों को कहीं कुछ एम था जिस एम को अपने पास रख कर बावर को भारत पर आक्रमन करने के लिए आमंत्रित किया था। तो मित्रों आप समझ चुके होंगे कि बावर के आक्रमन का कारण क्या था। इसी परकार से सुनते रहे हैं बहुत आनंद आएगा आगे की चीजों को और जान करके। अब देखेंगे का कि आप्रमन का आमंत्रण मिला है आक्रमन की शारी प्रिस्तितियां बावर के पक्षवें हैं तो क्या वह आक्रमन करेंगे ने करेंगे निश्चित रूप से करेंगे तो इसी करम में बावर ने भारत पांच युद desired guys वे किसटभिए और उन एवं भेरा के विरुद्ध हुआ बाजोर एवं भेरा के छेट्र को जीता हुआ और ऐसा माना जाता है कि भारत में पहली वार इसी जुद्ध में तोप का इस्तेमाल हुआ ठीक है दूसरा युद्ध जो हुआ दूसरा आकर्मन जो हुआ बावर का वह वह भी 1519 इस्वी में मैं बावर को जीत गया पैसा आप को मैं बताया हूं अगर यहां पे देखेंगे भारत के नक्सा पिछे जो है पाकिस्तान पाकिस्तान यह पेकर यहां पर उसके पीछे पीछे लगत फेसरा जओ एक. ता और इस अभियान में पुना बाजवरेवं भेरा को वो जीता, ठीक है, चौथा अभियान इसका महत्कुर्ण हुआ, चौथा अभियान जो बावर का हुआ, इस समय इनको आमंतरन मिला था, अभी जो इनके पहले जो हम तीन आखरमन पढ़े, 1519 और 1520 में, तीन आखरमन, उसमे बावर को आमंतरन नहीं मिला था, लेकिन इस बावर को आमंतरन मिला था, और आमंतरन किन से मिला था, ये आप भलिभाती जान चुके है, ठीक है, तो इस समय वो लाहर एवं दिपालपूर को जीत पाया, तो लाहर एवं दिपालपूर को अगर देखेंगे मित्रों, तो यह तो इस एरिया को अभी पैसावर जीता था नि देख लिजे कि यह काबुल के तरफ से जब बढ़ा था यह धीरी धीरी आगे बढ़ रहा था पहले पैसावर को जीता फिर अभी यह लाहर तक मोचानिक इस एरिया को कभर करते चले जा रहा था किस परकार से वह पूरब की ओर भारत की ओर बढ़ रहा था आप इस आकर्मन को भी देख कर समझ सकते हैं ठीक है जालिजर जो है अंतिमाह जो उसका था वो था वह था पाचमाह आखर नंओ और पाच्मा आक्रमन जब हुआ तो इस समय बावर यह पूरे पंजाब के एरिया को जीत पाया पूर्ण रूप से पंजाब को विजित कर लिया इस पाच्मा आक्रमन में ही परशिद जुद्ध पानिपत का प्रथम युद्ध हुआ उसको हम अलग से पढ़ेंगे तो मित्र ह से भारत पर भावर ने 5 बार आक्रमन किया और अब पढ़ेंगे कि बावर के आक्रमन के बाद आणि पच्मा आक्रमन के समय जो पानिपत का प्रथम युद्ध हुआ किस परकार से भावर के जीवन को भी बदला और भारत में एक नई सक्ता को जन्व दिया उसको हम लोग सम बावर ने कितने जुद्ध लड़े तो ये कुल चार महतपूर्ण जुद्ध भारत में लड़े कितने चार महतपूर्ण जुद्ध लड़े चार महतपूर्ण जुद्ध में सबसे महतपूर्ण जो युद्ध था वो पहला युद्ध ही था जो कि पानिपद का पर्थम में आगे चल करके पानीपत का दुत्य युद्ध को पढ़ेंगे वह अकवर और हेमू के बीच में होगा और तीसरा जो युद्ध होगा 1761 स्वी में आहमद साहव दाली और मराठाओं के बीच में होगा तो तीन पर्मुख युद्ध पानीपत के मैदान में लड़ा गिया है आज पहला युद्ध के बारे हम लोग पढ़ रहे हैं ठीक है बीच में हुआ था बावर ने जो निती अपनाया था वो निती कौन सा क्य पानीपत के पर्थम युद्ध में बावर ने दो पर्मुख निती अपनाया था मित्रो जैसा आप लोग जानते होंगे पर्थम निती को आप लोग समझते होंगे हर जगा आपको देखने के लिए पढ़ने के लिए मिलता होगा वह पहला निती था तुलुगमा निती और दूसरा निती जो हमने लिखा है रूमी निती था तो मित्रो अभी मैं आपको चरितार्थ करूँगा कि जो मैं पहले बोला था कि बावर जो था उसमें लर्णी कैपेसिटी बहुत ही सांदार था वह बहुत ही खोजी विप्ति था और सिखने की अध्भूत छमता था उसमें यह तुलगमा निती किस से सिखा था यह सैवानिक हां से सिखा था ठीक है सरेपूल के युद में सिखा था आज देखिए वो सिखा हुआ चीज उन्होंने पानिपत के पर्थम युद में इस्तेमाल किया निरने आपको मालूम है पर जिसको कि जुद्ध भूमी में ही मारा गया तो यह भी प्रस्ण बनता है कि पहला सुल्तान कौन था जो जुद्ध भूमी में मारा गया उसका अंसर है इब्रहिम लोदी और मित्रों यहां पर मैं बताओं सुल्तान का मिनी सिर्फ दिल्लिश सल्तनत से होता है ठीक है तो तुल्हमा निती पर अगर हमको मौकाँ मिलेगा थाम विशेश वीडियो बनाएंगे कि कि तुल्हमा निती हाइए फिर आपको मैं बता दू हल्का साथ हुद्य होता है olduğunu सेना को मुखेता चार खंडों में बांट दिया जाता है जो मद्ध का सेना होता है मद्ध की बीच की जो पंक्ती होता है उसमें सेना को एक आगे और एक पीछी और बीच में बैल गाड़ी को जोड़ दिया जाता है और बैल गाड़ी को रसा से जोड़ा जाता है और उसके पी घिर जाता आनिक घेर लेता है दोनों तरफ से और जब अचानक होता है तो दुष्मन सेना को पता नहीं चल पाता है कि आखिरे टेक किस परकार से इतना तेजी से क्यूं हो रहा है तो इससे वह घवरा करके वह हार जाता है तो तुल्गमान निती के बारे में हम आगे समराज से हुआ था और आपको मैं बताया था कि उस्मानी समराज ने सफवी समराज के साइस माइल को हरा दिया था और साइस माइल को मारवी दिया गया था उस समय जो निती उसमानी समराज ने अपनाया था वह बावर उसको सिखा कि आखिर कौन साथ आखिर क्या था जो उस जगा पे रख करके बंदुकों को रख करके दुस्मन को निशाना बनाया जाता था वह वैल गाड़ियों के बीच में उसके सेनिक सुरक्षित भी होते थे और निशाना बनाना भी आसान होता था उसको बोलते हैं रूमी नीती तो इस परकार से आप लोग देख लिए कि बाव मैं भी आप सेवान करता हूं कि आप लोग भी किसी भी विषयवर्ष्टू को अगर देखते हैं समझते हैं और उसकी सफलता को आप जानते हैं तो उन चीजों को सीखिए और जीवन में इंबाईव किजिए बावर ने इंबाईव किया और एक विशाल सेना इब्राहिम लो तोफची का इस्तेमाल क्या था इसके बारें भी पूछता है मैं लिख दिया हूं उस तोफची का नाम पहला का नाम था मुस्तफा और दूसरे का नाम था उस्ताद अली दोत्परमुक तोफची थे और जदी इस पानिपत के प्रथम जुद्ध की और विशेष्टा की बात बावर को कोहिनूर हिरा देता है और यह जुद्ध का जब लूट का बटवारा होता है तो यह जो कोहिनूर हिरा है वो ही मायू को मिलता है हिस्से में ठीक है और अगर बावर नामा का अगर बात करें बावर नामा बावर द्वारा रचित आत्म का था है जिसको तुझे के बावरी कहते हैं आगे हम लोग पढ़ेंगे उसमें बावर खुद या बताया है कि पानिपत का जो प्रथम जुद्ध था उसमें जीत का स्रे अगर किसी को देन होगा तो हम तिरंदाजों को देंगे तो यहां पर बहुत बड़ा बात है मित्रों लोगों को लगेगा कि जो तोपची लोग थे वो पानिपत के पर्थम जुद्ध को जीते लेकिन बावर के अनुसार से जो जुद्ध का हीरो था वो तिरंदाज लोग थे ठीक है तो के पर्थम जुद्ध से भी बावर इतना सक्तिशाली नहीं हो पाया था हां इतना जरूर कहा जा सकता है कि पानिपत के पर्थम जुद्ध ने मुगल सत्ता को जन्म दिया जो की सद्यों से बर्षों से चला आ रहा दिली सल्तनत की सत्ता को अब उखाड फेका और एक नए सत्ता को जन्म दिया कौन पानिपत का प्रथम जुद्ध लेकिन इतना मानना उचित होगा कि उस समय बावर अपनी सत्ता की अस्थाईत को नहीं दे पाया था और बावर को यह पत ब्राव का शाषकता राना संगा जिसको कि हम संग्राम सिंग भी कहते हैं वह सबसे सकति शाली था उनसे निप्टे बीना भारत में सासन का रहा देखना कतई असां नहीं था इसलिए बावर ने अब रूख किया है राना संगा के तरब तो मित्रों राना संगा के बारे में ज़ेदी बात करूं तो ये बहुत ही महान योद्धा था और कहा जाता है कि इनका जो भाला था बहुत ही भारी वा करता था सारेरिक कद काठी से भी बहुत ही स्ट्रॉंग था और कई घाओ के निशान इसके सरीर पे थे और ऐसा भी माना जाता है कि राणा संगा कतई जुद नहीं हारते थे तो ऐसे में बावर का उसका सामना होना बावर के लिए ये बहुत बड़ा चुनोती था कि राना शंगा से किस प्रकास से निब्टा जाये क्योंकि राना शंगा चाहता था कि बावर भारत आये और भारत को लूटे और वह पुना तेमूर laat के त्रहों आफिस सके लेकिन ऐसा हुआ नहीं बावर ने कहा बावर ने कहा कि भारत में कावुल की गरीबी नहीं है यह बहुत ही बड़ा बात था मित्रों मैं पुना इसको इलेवरेट करना चाहता हूं कि भारत ने जो बोला कि भारत में कावुल की गरीबी नहीं है इस बात को समझी जब का मुख के कारण था कि काबूल से प्राप्थ होने वाला आए जो था सफिसेंट नहीं था बहुत कम आए प्राप्थ होता था काबूल से जब आर्थिक रिष्थिति सही रहेगा तभी लोग जादा संतुष्ट रहेंगे अब जो है उसी स्टेट्मेंट को बावर ने भारत में आकर बोला कि अगर मैं भारत में रहूं तो काबूल की रिष्थिति नहीं रहेगा अर्था यह साफ इंडिकेशन था बावर जो है अब साथ देने वाले कई लोग समर्थन में खड़े हुए जैसे कि समर्थन कौन कौन दिया राना-शंगा को महमूद लोदी लोदी कौन था इस इब्राहिम लोदी का भाई था सोहविक था इब्राहिम लोदी को बावर ने मारा था उसके भाई को तो निश्चितरूप से राना सांसक हसंघ में इसका भी कहिन कहिं मिढरा बावशी देख सब्सक्न सब्सक्कारों स्वतल को साथ देने का बचन दिया और अस फ्रक्रीव राना संघ के सेना का सेनापती क्लus कोशन वार वार पूछता है कि भ् лишь याद रखेंगा हसंघ में इस सेना पत्त था ठीक है नेक्स्ट आप देखिएगा इसके बाद राजपुत जितने साशक थे लगभग सभी ने राना संगा के छत्रचाया में आया बावर के विरुद्ध जब ये बात बावर को पता चला तो उसको ऐसा लगा कि राना संगा से जीतना आसंभव कार्ज है सभाविक ही था राना संगा खुदी एक सूर वीर था इनिर्विक योद्धा था उसकी सोर्ज उसकी परतिष्ठा भारत में काफी था इससे भी बावर को डर था और दूसरी बात ये इतने लोग जदि राना संगा के पक्ष में खड़े हो जाए तो बावर के लिए बहुत मु निती अपनाया हो क्या आपनायों देखी है आप पानी पत्क के युद्ध में देखिय बावर ने निती Tam तुलगमा का नीति रूमी सी धंत लाया तोपों का इस्तेमाल किया पानिपत के पर्थम जुद्ध को जीत लिया लेकिन उन नीति के बावजुद भी अब राना संगा के सामने बावर बोने पड़ रहा था तब बावर ने क्या क्या यह बहुत मज़ेदार बात है अब देखि उन्होंने जिहाद के लिए जान दे दिया तो अभी मैं उसर विशेश चर्चा नहीं करूंगा मैं थोड़ा सा चर्चा करके बताओं जिहाद का अर्थ होता है धर्म के लिए जान देना तो देखिए यह जह है इमोशनल गेम इमोशनल गेम बावर ने चल दिया अपने वह लोग ठक चुके थे इसमें वह जोस नहीं था वह लोग अपना वाफिस जाना चाहते थे इसके बावजुद राना संगा से लड़ना कितना मुश्किल था बावर के लिए आप समझ सकते हैं तब बावर ने जो अपना नीती अपना है उसमें सबसे पहले उन्होंने जब जिहाद का नारा दिया तो लोगों को लगा कि यस हमको धर्म के लिए लड़ना चाहिए वह पुना जो है तरोताजा होना शुरू हो गया आप देखिए किस परकार का इन्होंने टेकनोलोजी इस्तेमाल किया जिहाद दूसरा एक सच्चा मुसल्मान होने के लिए ऐसा माना चाहिए कि शराब नहीं पीना चाहिए शराब का बढावा नहीं देना चाहिए और बावर को लगा कि यह उची तफसर है कि हम अपने समराज में न सराब बिकेगा और ना खरीदा जाएगा तो इस परकार से उन्हों ने पुना जो है अपने लोगों को इकठा करने का प्रियत्न किया और यह बहुत ही कड़ा संदेश था अपने लोगों के लिए बावर के पक्ष में आए तो आप देख सकते हैं कि कि तमाम विवृत परिस्थितियां में बावर किस परकार से अपना काम ले रहा है तो सराब बंदी कर दिया अपने पूरे समराज में उसके बाद से और मुसलमान को खुश करने का एक तरीका था जो चुंगी या तमगाकर मुसलमानों से परसे हटा दिया तो इस परकार से जो तमाम विभृत परिस्थितियां बावर के लिए बन रहा था इनके ही सरदार इनके ही बेग इनका साथ छोड़ने की जो इस्थिति में थे अब पूरी तरह से बावर के प्रक्ष में खड़ा हो गया एक सकनाया निया बिशालवाद ये जुद्ध हो रहा था 1526 सीष्व में। पानीपत का पर्थम युद्ध हुआ। तुलगमाश निती प्रियोग किया गया और초 इब्रहिम लोधि को हरा किया राना संगा कहीं लाहीं इस बात को नहीं सीख पाया और नहीं समझ पा झावर पुन पावार रानाशंगा को हानवा के जुद्ध में हरा दिया हैं ठीक है। जो खानवा का जो एरिया है दोस्तों वार भार मैं बोल रहा है यह भरतपूर का एरिया राजस्थान का पुर्वी एरिया है। अगर फटे पूर्शिकरी से बहुत ही नजदीक है ठीक है तो खानवा के जुद में बावर ने राना संगा के बहुत ही विशाल सेना को प्रास्त कर दिया यहां तक कि राना संगा भी घायल हुए और वह घायल अवस्था में पहाड़ियों में जाके अपने साथियों के साहता से छिप गए पुना राना संगा बावर से चुनोती लेने के लिए तयार हो रहे थे कि उनके ही अमीर लोग अने उनके ही अधिकारी लोग उनको जहर दे दिये और राना संगा की मिर्तु जहर खाने से हो गया ठीक है इसलिए कभी-कभी कुछ इतिहासकार ऐसा लिखते हैं राना संगा खु किए कि खानवा का जुद्ध बावर जो है कठीन परिस्तितियों में जीत लिया और इस जीत के बाद उन्होंने एक उपाधी लिया वो उपाधी था गाजी का उपाधी तो मित्रों अब अगर उपाधी की बात करें तो दो उपाधी अभी तक है के फंदरसव शो इसमें पादसा की उपाधी लिया जो खलिपा का बराबरी करता था अब खानवा का जुद्ध जीता तम इन्होंने गाजी का उपाधी का ली तो ऐकर करेंगे अब हम लोग बात करेंगे चंदेरी का यूद चंदेरी का यूद जो है यह मालवा के एरिया में मोदनी रा एक बहुत ही सकती सालिश सासक था राजपुत सासक था राजपुत भी जुद्ध करते हुए निर्विक रूफ से सहीद हुए और यहां आपको जवहर देखने के लि प्रस्ण चिन्द खड़ा हो सकता है उसके गोरब पूर्ण जीवन पर प्रस्ण खड़ा हो सकता है तो सोहिमान और सतित्य की रक्षा करने के लिए अपनी प्रान को उत्सर्ग दे देते हैं उसको जवहर कहते हैं अगर जवहर का थोड़ा एतिहासिक प्रिष्ट भूमी को देखेंगे तो जवहर की चर्चा सबसे पहले आपको मुहम्मद बिन कासीम के 712 काक्रमन के समय मिलेगा और भारत में सबसे पहली वार जवहर 1321 में रंधंभोर में हुआ था और इसी परकार का जवहर और साका जो कहें तो चितोड में तीन वार हुआ है ठीक है चलिए उसक के जुद्ध बहुत ही असान से इसके डेट आध रखेंगे 26, 27, 28, 29 तो अब घागरा का जुद्ध में कौन था इसका विपक्षी यह महमूद लोदी महमूद लोदी वही इब्राहिम लोदी का भाई जो की राना संगा को साथ दिया था राना संगा के जुद्ध से बच करक कि अब यहां पे बिहार में वह सरन लिया था कौन महमूद लोदी नुश्रत सा कौन था यह बंगाल का सासक था जैसा कि हम आपको बताएं पहले यह दोनों मिलकर अब जो है बावर का सामना करने के लिए तयार हुआ बावर जुद्ध के लिए आया यूं कहें कि घागरा न बावर ने निनायक रूप से ईस जुद्ध को नहीं जीत पाया था और बावर को पता था कि इस परका इस जुद्ध को जीतने के लिए लेक लंबा अभ्यान की जरूरत है और बावर के पास उतना समय नहीं था बावर बिमार हो रहा था इसलिए महमूद लोदी के अधीन ही ज्यादा तर छेतर दे करके और नुश्रत खां के साथ समझोता करके वह पुना वापिस लोट किया और आगरा लोटने के बार जब बावर काबूल जा रहा था तो लाहूर के नईदिक लाहूर के नईदिक इसकी है कि बावर के अस्थापति को देखें तो बावर के अस्थापति में आप देखेंगे इन्हों ने बहुत बड़ा अस्थापति के चेतर में कुछ काम नहीं किया कुछ मस्जिदें बनवाए जैसे काबूली वाला में एक मस्जिद बनवाया ठीक है उसके बाद आपको याक्ष्त नहीं गिया है बावर का शेनापती था रिक्रटान सब्सक्राइब लेकिन लुकल के आध्याद ज्रूप से आध्यादेश गया आयोध्या ने के लिए अध्याध्या Mais मजृ गाए में आप सभी जानते इस चीज़िज को तो आयोध्याнять मैं इसके seventeen पति मीर बंखी धुआरा बनवाया गया है वावर के आदेश से और उसके बाद बावर ने और क्या एक विसेशिज बनाया उसको नहीं नूर अफगान नूर आफगान का मतलग है अराम बाग नुराफगान जो बनवाया गया ये जयमिथीय सिध्धान्त पर अधारित था इसलिए एक बहुत ही कौशुरत दिखता है तो यह यहाँ पर आपको कोशन पुछा जा सकता है कि अराम बाग का अन्निनाम क्या है लान है तो तो अब लया है यह नंक प्रही न यह आप अश्थापति के चेत्र में अच्छा सोच फार उसका लगाव था उसी परकार से बावर को इसे से काफी प्रेम भीड़ती था उसको फार्शी अर्वी के साथ साथ तुर्की पर महान अधिकार था आने तुर्की जो उसकी मात्री भासा था अगर ये पुछा जाए कि बावर की मात्री भासा क्या था तो उसका मात्री भासा था तुर्की मित्रो तुर्की पर तो उसका इतना पकड़ था कि ततकाली समय में दो परशिद लेखर जो तूर्की के होते थे उसमें बावर भी एक था आप सोच सकते हैं बावर का तूर्की पर कितना पकड़ था और साथ साथ वह फार्शी और अरवी तो जानता ही था ठीक है अब देखिए कि बावर ने एक अपनी आत्म कथा लिखा जिसका नाम था तुझुके बावर नामा के नाम से जाना जाता है तुझुके बावरी किस भाषा में लिखा गया है तो यह तुर्की भाषा में लिखा गया है और अगर इन डीप कोश्यन पूछ दिया जाए कि तुझुके बावरी माकिर क्या है तो बावर ने जो चर्चा किया है उने पशुपक्षियों फल सब्जियों फल फूलों इत्यादी का भी चर्चा किया तो तुझुके बावरी एक कम्प्लीट बूख है कि अल्फिंस्टन नामक विद्वान इत्यासकार बोलते हैं कि मद्यकालिन भारते इत्यास में बावर नामा जैसा कोई पुष्टक बास्तिक पुष्टक नहीं है तो आप इसकी अंदादा लगा सकते हैं कि तुझुके बावरी कितना प्रसिद्ध पुष्टक रहा तुर्की भासा से फार्सी भासा में पहली बावर नामा को किसनी अनुवादित किया तो वह बेखती था अब्दूल रहीम खान ख लाकश के उसका नाम था मौनाप पद सली थैंट मौना अगर इंडी पूष्टलियरा दिया क्या है तो है तो बावर रहा अजित प्रसी कविताओं का संग्रा अनुकर पिताओं का संग्रार्ण जो थे इसके उसको दिवान कहा गया था ठीक है मित्रू है अब जदि अंतिम रूफ से और बावर की बात करें तो क्या बावर शाहित तक में ही सिमित था क्या बावर अस्थापत तक में ही सिमित था नहीं मित्रू बावर एक बहुमखी परतिभा के धनी बेगती था उसका चित्रकला में भी बहुत अच्छा लगाव था और जदि यू बहुत कम समय तक भारत पर या मुगल सासन में मुगल सत्ता पर खाविज रह पाया ऐसे में चित्रकला का एक विशेश रूप तो नहीं दे पाया विवजार्थ के चित्रों का आलोचना आत्मा का ध्यन भावर ने किया था तो आप समझ सकते हैं मुगल वंस का यह पहला सा सक् क कि ध्यान दिया कि इसकी अनकुछ छोटी महत्पुन जानकारी की बात करें तो उसमें देखेंगे गजे बावरी नामके मापक चलाया गजे बावरी का मतलब हुआ और जैसे कि आप लोग यहां देखें कि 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 पर्कार से मुसलिमों पर तमगा कर वो Saf fils i आज की वीडियो में हमने भावर को पुर्ल समाहित करने का प्रयत्न क्या सब्सक्राइब कीजिए और जदी parents को इस वीडियो से पढ़ करके लगता है कि हम जानकारी प्राप्त किये हैं तो निश्चित रूप से मेरा एक प्रस्ण होगा आप से आप कमेंट बॉक्स में लिख करके बताईएगा बावर को कुल तीन उपाधी का चर्चा हमने आज किया है उन तीन उपाधियों का नाम आप कमेंट बॉक्स में लिख कर बताईएगा आज भर के लिए बस इतना साहिए थेंक्यू बेरी मच्छ